हेलो दोस्तों, welcome to my channel activities and spices में आपका स्वागत है। तो आज हम एक और नई रेसिपी या कह सकते हैं थोड़ी यूनिक रेसिपी लेकर के आए हैं। तो आप सोच रहे होंगे ये तो करेले हैं, तो इसमें यूनिक क्या है? तो यूनिक ये है कि आज हम करेले भी बनाने वाले हैं मीठे। तो जी हाँ, पर घबराने वाली बात नहीं है, ना ही हम इसमें यूज़ करेंगे चीनी, ना ही यूज़ करेंगे सॉस। हम बिना इन सभी चीज़ों के आज हम करेले भी मीठे बनाएंगे और यकीन मानिए ये सच में मीठे ही बनेंगे। तो आज की हमारी रेसिपी है meethe karele की रेसिपी। तो एंड तक हमारे साथ बने रहिएगा और रेसिपी का मज़ा लीजिएगा। तो आइए देखते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने 500 ग्राम के करीब करेले लिए थे जिनको मैंने छील के रखा हुआ है, पर फिर भी मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने इसे पिलर की हेल्प से बिल्कुल हल्के हाथों से इन्हें छील लेना है। ज़्यादा मोटे छिलके इनके नहीं निकालने हैं। आप चाहें तो नाइफ़ का यूज़ भी कर सकते हैं। तो इसी तरीके से हमें इन्हें हल्के हल्के छिलके निकालने हैं। तो देखिए दोस्तों सारे मैंने छील के रख लिए हैं और आप देख रहे होंगे कि इनमें बीज काफ़ी सॉफ्ट थे, पर जो ज़्यादा हार्ड थे मैंने उन्हें निकाल दिया है। पर अभी करेले नए हैं तो सॉफ्ट बीज आ रहे हैं तो मैंने इन्हें रहने दिया है। तो अब हम इसे कट करते हैं। तो मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। हमें इसे बिल्कुल नॉर्मली कट कर लेना है सिंपल स्लाइसेस में, और हमारे स्लाइसेस ना ही ज़्यादा मोटे होने चाहिए ना ही ज़्यादा पतले होने चाहिए, बिल्कुल इक्वल होने चाहिए जैसा आपकी आप देख रहे हैं। बस इसी तरीके से हम सभी कट कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ये सारे मैंने कट कर लिए हैं और ये बिल्कुल इक्वली सेम साइज़ के हैं। तो बहुत आराम से भी ये कट गए क्योंकि बीज इनके पके हुए नहीं थे। तो अब हमें इन्हें थोड़ा सा नमक के साथ समझ लीजिए मैरिनेट कर लेते हैं नमक के साथ। तो अब हम इसे नमक के साथ रख के 45 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ टीस्पून के करीब नमक लिया है। नमक इसलिए क्योंकि ये इसके कड़वेपन को थोड़ा कम कर देगा। तो हमें इसे इसी तरीके से मिक्स करके 45 मिनट के लिए ढक के रख देना है। तो लीजिए दोस्तों 45 मिनट्स हो चुके हैं और अब आप देखिए कि ये करेले जो हैं काफ़ी बैठ चुके हैं, काफ़ी सॉफ्ट हो चुके हैं नमक में सोक करने की वजह से। ये 45 मिनट्स के लिए मैंने किए थे। तो आप देखिए इसने काफ़ी पानी रिलीज़ किया है। तो अब हमें इन्हें अच्छे तरीके से पानी के साथ धो लेना है चार से पाँच बारी, क्योंकि जो हमने नमक काफ़ी सारा यूज़ किया था वो बहुत अच्छे से निकल जाना चाहिए। तो अब हम इसे अच्छे तरीके से वॉश कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था, निचोड़ लिया था, पर इसमें अभी भी काफ़ी पानी बचा हुआ होगा। तो आप इसी तरीके से कोई भी कॉटन का कपड़ा लें और अच्छे तरीके से इन्हें हमें इस तरीके से स्क्वीज़ कर लेना है जिससे कि इससे पानी निकल जाए। तो देखिए अभी भी इसमें से काफ़ी पानी निकल रहा है और देखिए पानी भी हरा हो चुका है। तो अब इसी तरीके से हमें सारे करेले इसी तरीके से निचोड़ लेने हैं और पोंछ लेने हैं। तो देखिए दोस्तों ये कितने ड्राई हो चुके हैं। हमें बिल्कुल इसी तरीके से हमारे करेले जो हैं ड्राई कर लेने हैं।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैंने सारे करेले जो है इसी तरीके से निचोड़ करके अच्छे तरीके से पोंछ लिए थे और ये बहुत अच्छे से परफेक्टली ड्राई हो चुके हैं जिस तरीके के हमें चाहिए और ये काफ़ी कम भी हो चुके हैं, बैठ चुके हैं। तो अब यहाँ पे दोस्तों मैंने लिया था 200 ग्राम के करीब अनियंस लिए हैं, जिनको मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है। और यहाँ पे मैंने लिए छः से सात हरी मिर्च, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर हमने छः से सात लिए। यहाँ पे मैंने ऑयल, मस्टर्ड ऑयल लिया था जिसको गर्म कर लिया था और अब हम यहाँ पे हमारे जो करेले हैं उन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और फ्राई करने के लिए हमें बिल्कुल इन्हें ढकना नहीं है। तो देखिए दोस्तों, चार से पाँच मिनट मैंने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाया है। हमें ना ही फ्लेम इसका हाई करना है और ना ही बिल्कुल लो करना है, क्योंकि ज़्यादा लो करने से ये चिड़चिड़े हो जाएंगे और ज़्यादा हाई करने से ये पक तो जाएंगे लेकिन ये कच्चे रह जाएंगे। तो हमें इन्हें सॉफ्ट भी करना है। तो ये हमारा लो टू मीडियम फ्लेम इसके लिए बिल्कुल परफेक्ट होगा। तो अब हमने इसे थोड़ा सा और चलाते हुए देखिए भून लिया था तीन से चार मिनट। तो अब हम इन्हें स्टेनर की हेल्प से निकाल देंगे, क्योंकि हमने ऑयल थोड़ा ज़्यादा लिया था तो वो भी इसमें से निकल जाएगा। तो अब यहाँ पे मैंने थोड़ा ऑयल कम कर लिया है और अब इसमें ऐड करूँगी मैं हमारी सबसे पहले हरी मिर्च। दोस्तों इसमें बिल्कुल ये बेसिक मसालों के साथ, इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा हमने यूज़ नहीं करना है। इन्हीं मसालों के साथ ये बिल्कुल झटपट और बहुत टेस्टी रेसिपी बनके तैयार होगी। तो अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे हमारे प्याज जो हमने कट कर लिए थे। अब हमें प्याज दोस्तों बिल्कुल ही सॉफ्टली और बहुत ध्यान से फ्राई करने हैं, क्योंकि हमें इन्हें बिल्कुल जलने नहीं देना है। हमें इस बात का ध्यान रखना होगा। तो देखिए दोस्तों, मैंने इसे थोड़ी देर लो फ्लेम में पकाया था और थोड़ी देर मैंने मीडियम फ्लेम में पकाया था। तो देखिए बहुत अच्छे से हमारे जो प्याज है वो बैठ चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं, पर हमें इन्हें हल्का सा कलर आने तक, हल्का सा गोल्डन आने तक पकाना होगा, जो एक से दो मिनट का समय फिर से लग जाएगा। हम इसे अब मीडियम फ्लेम पे करेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारे प्याज बिल्कुल परफेक्टली हमें जिस तरीके के चाहिए थे ये भुन चुके हैं और बहुत अच्छे से ये फ्राई भी हो चुके हैं, ना बिना जले बिना कुछ भी हुए। तो अब हम इसी तरीके के प्याज जो है इसमें अब इसके बाद हम ऐड कर देंगे दोस्तों हमारे जो हमने करेले फ्राई किए थे। तो अब हम इन्हें भी इसी में मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों हमने प्याज तो ढक के पकाए थे, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा हमें करेले बिल्कुल भी ढक के नहीं पकाने हैं। तो इसीलिए हमने फ्लेम को मीडियम पे ही रखा था कि हमारी दोनों ही चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो अब दोस्तों यहाँ पे मैं ऐड करूँगी हाफ टी स्पून के करीब नमक। नमक हमें थोड़ा ध्यान से ऐड करना होगा, क्योंकि हमने करेले जो हैं काफ़ी सारा नमक के साथ सोक किए थे, तो थोड़ा सा और यहाँ पे नमक बच सकता है। तो अब देखिए दोस्तों, हमें इसी तरीके से चलाते हुए इन्हें अच्छे से भून लेना है, क्योंकि अब हमें इन्हें बिल्कुल भी नहीं ढकना है, क्योंकि ढकने से करेले हमारे फिर से कड़वे हो जाएंगे। और हमने आज की रेसिपी बनानी है meethe karele की रेसिपी। तो अब इसी तरीके से हम इन्हें भुनेंगे बिल्कुल बिना ढके हुए।
तो अब दोस्तों इसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून के करीब हल्दी पाउडर और बिल्कुल थोड़ी सी मैंने ली है कश्मीरी मिर्च। और अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप तीखी लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, पर मैंने green chilli ली थी पहले ही काफ़ी सारी, तो मैंने ऐड नहीं की है। तो अब हम इन्हें अच्छे तरीके से बस इसी तरीके से तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए भून लेना है और बस ये हमारी जो रेसिपी है अच्छे तरीके से बन के हो चुकी है तैयार। तो लीजिए दोस्तों, हमने हमारे मीठे करेले की रेसिपी बना के कर दी है रेडी और जिसे हमने किया है सर्व। आप दोस्तों ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये थोड़ी यूनिक है लेकिन बहुत अच्छी है, बच्चे भी इसे बहुत खुशी-खुशी खाएंगे और आपको भी काफ़ी पसंद आएगी। तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने व्यू मुझे ज़रूर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। Thanks for watching.